भारत एक ऐसा देश जो आज़ादी के बाद से ही गरीबी से जूझ रहा था, उस देश का एक ऐसा शहर जो आज पूरे एशिया में Silicon Valley से जाना जा रहा है। जी हाँ, सही समझा आपने, Bangalore एक ऐसा शहर जहाँ आज दुनिया के चारों ओर 80% ऑफ IT company offices हैं। लेकिन आखिर कैसे? क्योंकि न तो इंडिया के किसी ये मेट्रोपॉलिटन सिटी में से एक था, न तो सिटी कोर में से जहाँ भारी मात्रा में ट्रेड हो सके। आखिर कुछ ही सालों में Bangalore ने ऐसा क्या करा कि आज कंट्री के अराउंड 40% से भी ज़्यादा सॉफ्टवेयर अकेले इस शहर के नाम है। इस video में नज़र डालेंगे इतिहास से लेकर आज तक की सारी जानकारी जिसने इस शहर को आज से इस मुकाम तक पहुंचा दिया है। तो बने रहे हमारे साथ इस video में। आज़ादी से पहले Bangalore महाराजा कृष्णा राजा वाडिया द्वारा रूल किया जाता था। ऐसा कहा जाता था कि यह महाराजा बहुत ही टैलेंटेड थे और चाहते थे कि उनके अंदर आने वाली कम्युनिटी और ज़मीन दोनों की ग्रोथ बहुत ही जल्दी से हो। आप उनकी नीति और ज्ञान दोनों का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि उन्होंने 1911 में एक इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस रखी, जिसमें दुनिया भर के एक्सपर्ट को इनवाइट किया गया। यह मीटिंग इतनी सक्सेसफुल रही जहां इंडिया के प्राइमरी एजुकेशन को राइट टू एजुकेशन एक्ट के द्वारा 2009 में कंपलसरी किया गया था, वहीं Bangalore के में इसे 1913 में ही सबके लिए अनिवार्य कर दिया गया, मतलब कि ऑलमोस्ट सौ साल पहले। एजुकेशन पर ध्यान देने के बाद महाराजा ने ने जो दूसरा काम किया वे ये था कि उन्होंने बड़े लैंड ग्रेन्स दिए, यानी कि अपने एरिया में आने वाले कई एकड़ ज़मीन को बड़े बड़े इंस्टीट्यूट को दान दिया, जिसके चलते शहर में देश के कुछ अहम और बड़े इंस्टीट्यूट को जगह मिली, जैसे कि Indian Institute of Science and National College in Bangalore. उनके द्वारा दिए गए इन दो बड़े फैसलों को असर ऐसा कुछ हुआ जहां उन्नीस सौ इक्यावन इंडिया का एवरेज लिटरेसी रेट 18.3 था, वहीं Bangalore का 43 या यानी कि यानी कि डबल से भी ज़्यादा। यही वह चीज़ थी कि जिसने भारत सरकार का ध्यान मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई जैसे बड़े शहरों से Bangalore की तरफ खींचा। अगर आपको यह।